Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए एट्थ क्लास का चैप्टर नंबर वन हमने complete कर लिया था कि जिसमें हमने ये पढ़ा था कि 18वीं सदी का राजस्थान जो है उसमें राजस्थान के जो राजपूत थे उन्होंने किस तरीके से पहले मराठों के अधीन हुए और उसके बाद अंग्रेजों से संधियाँ करनी प्रारंभ कर दी थी। तो शासक कमजोर होने लगे और उसके बाद जो है यहाँ क्रांति होती है अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम जिसे कहा जाता है। तो यही हम देखने वाले हैं, यही आज हम पढ़ने वाले हैं कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम कैसे हुआ, क्या कारण रहे। तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पहले सब्सक्राइब करिए, बेल बटन पर प्रेस करिए। और वो इसलिए कह रही हूँ क्योंकि कई बच्चे कहते हैं कि हमें नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो उन्हीं बच्चों को नोटिफिकेशन टाइम पर नहीं मिल पाता है जिन्होंने बेल बटन प्रेस नहीं किया है, ठीक है, जिससे कि जो वीडियो आता है तो तुरंत उन लोगों को पता नहीं लग पाता है। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है और उसके साथ बेल बटन को प्रेस जरूर करना है, उसी से आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो सेकंड चैप्टर जो है अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम एवं राजस्थान। भारत में आज़ादी के लिए चेतना और संघर्ष का इतिहास हमारे लिए स्मरणीय है। हमें पता है कि किस तरीके से भारत को आज़ादी मिली थी, कितना संघर्ष जो है करना पड़ा था। यह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से ही प्रारंभ हो जाता है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का स्वतंत्रता संग्राम भारतीय इतिहास की महत्वपूर्ण घटना है। 1818 ईस्वी तक राजस्थान के विभिन्न राज्यों ने अंग्रेजों से संधियाँ कर ली थी। तो हमने लास्ट चैप्टर में यही पढ़ा था कि 1817-18 की जो संधि होती है जिसमें राजपूत शासक अंग्रेजों से संधियाँ करना स्टार्ट कर देते हैं और पहली संधि जो है 1803 में होती है भरतपुर राज्य से, ठीक है। फिर धीरे-धीरे सभी राज्य जो हैं वो यहाँ संधि कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो राज्य शब्द है उससे ये स्टेट नहीं लगाना है, जैसे मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है। हम यहाँ पर राजस्थान के अंदर जो उस वक्त राज्य बोले जाते थे, रियासत होती थी, उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो विभिन्न राज्यों ने अंग्रेजों से संधियां कर ली, जिसमें यह निश्चित किया गया कि राज्यों के आपसी विवादों का निपटारा अंग्रेज कंपनी सरकार ही करेगी। तो यहाँ पर यह निश्चय कर लिया गया, तभी संधियां की राजपूत शासकों ने अंग्रेजों से कि वो जो है क्या करेंगे, उनके जो उत्तराधिकार जो युद्ध चल रहे हैं, जयपुर का उत्तराधिकार युद्ध चला, जोधपुर का, मेवाड़ का, तो सभी ने उसके बारे में चर्चाएं की, सभी ने जाना कि अगर अंग्रेज यहाँ पर आके निपटारा करेंगे तो कुछ सॉल्यूशन हो सकता है और ये संघर्ष, ये विवाद समाप्त हो सकता है। तो यहाँ यही निश्चय हुआ इस संधि के दौरान। तो यहाँ अंग्रेज कंपनी जो है उस पर पूरी तरीके से विश्वास करने लगे राजपूत शासक।
परंतु अंग्रेज़ कंपनी ने राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप किया, किसानों, जनसाधारण के हितों पर कुठाराघात करके राजस्थान में कंपनी के विरुद्ध असंतोष की भावना का प्रसार किया। ठीक है, अब उनको तो क्या हथेली दी थी, लेकिन उन्होंने पूरी ही बाजू पकड़ ली। ऐसा काम जो है अंग्रेज़ कंपनी ने यहाँ पर किया, पूरी तरीके से हस्तक्षेप करने लगे और यहाँ पूरा अपना नियंत्रण स्थापित करने लगे, जिसकी वजह से असंतोष की भावना का प्रसार हो गया। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या कारण रहे? कंपनी का राज्यों के आंतरिक शासन में हस्तक्षेप। तो सबसे पहले कंपनी जो है उसने राज्यों के आंतरिक शासन में हस्तक्षेप करने लगी, तो यहाँ पर क्रांति तो होनी थी। संधि पत्र की शर्तों की अनदेखी करते हुए अंग्रेज़ राज्यों के आंतरिक प्रशासन में हस्तक्षेप करने लगे। तो जो संधि हुई थी 1817 से 1818 में, तो वहाँ एक बात ये कही गई थी स्पष्ट रूप से कि कंपनी जो है वो सहायता करेगी, लेकिन राजनीतिक मामले जो होंगे उनमें हस्तक्षेप नहीं करेगी। केवल जो विवाद होते हैं, जो उत्तराधिकारी विवाद होते हैं, उसमें यहाँ आकर निपटारा कर सकती है, लेकिन यहाँ के जो शासन व्यवस्था है वहाँ हस्तक्षेप नहीं करेगी। लेकिन अंग्रेज़ों ने क्या किया, इसे अनदेखा कर दिया और आंतरिक प्रशासन में हस्तक्षेप करने लगे। जैसे अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में जोधपुर के किले पर अधिकार किया, मांगरोल के युद्ध में कोटा महाराव के विरुद्ध दीवानी जालिम सिंह की मदद की, मेवाड़ प्रशासन में बार-बार हस्तक्षेप किया, तो अंग्रेज़ों ने राजाओं की प्रभुसत्ता समाप्त कर दी और उन्हें अपनी कृपा दृष्टि पर निर्भर बना दिया। ठीक है, नेक्स्ट जो कारण रहा वह रहा राज्यों में उत्तराधिकार के प्रश्न पर असंतोष। निसंतान राजाओं द्वारा गोद लेने संबंधी मामलों में कंपनी ने अपना निर्णय देसी रियासतों पर लादने की कोशिश की। जो भी राजा निसंतान होंगे, यानी उनके पास उनका खुद का बालक नहीं होगा, तो गोद लेने संबंधी मामलों में कंपनी ने अपना निर्णय देसी रियासतों पर थोपना स्टार्ट कर दिया, जिसमें 1826 ईस्वी में अलवर राज्य में हस्तक्षेप किया और अलवर राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया। 1826 में भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग को नष्ट करके पॉलिटिकल एजेंट यानी पीए के अधीन काउंसिल की नियुक्ति हुई। 1844 में बांसवाड़ा महारावल लक्ष्मण सिंह की नाबालिगी के कारण अंग्रेज़ी नियंत्रण की स्थापना हो गई। ठीक है, तो जहाँ पर राजा जो थे वो निसंतान थे, उनके कोई संतान नहीं थी, तो गोद लेने संबंधी मामले जो हैं वो पूरी तरीके से अंग्रेजों ने अपने हाथ में ले लिए। और यदि कोई संतान जो है, जो उनका पिता यानी राजा जो है उसकी मृत्यु हो जाती है और बच्चा जो है नाबालिग है, तो वहां भी पूरी तरीके से अंग्रेजी नियंत्रण स्थापित हो गया। तो छोटा बालक जो है वह जो राज्य है उसे उसकी कमांड जो है अपने हाथ में नहीं ले पाएगा। तो यहाँ पर अंग्रेज जो हैं वह पूरी तरीके से उस राज्य के ऊपर अपना नियंत्रण रखेंगे। इन सभी हस्तक्षेप से कंपनी सरकार के विरुद्ध राजाओं में असंतोष की भावना बलवती हो गई। नेक्स्ट जो कारण रहा, सामान्य जनता की भावना। राजस्थान में सामान्य जनता की भावना अंग्रेजों के विरुद्ध चरम पर थी। अंग्रेजों की अपनी धर्म प्रचार नीति, सामाजिक सुधार, आर्थिक नीतियों को यहाँ की जनता ने अपने धर्म व जीवन में अंग्रेजों द्वारा हस्तक्षेप की संज्ञा दी। डूंग जी और जवाहर जी और लोटू जाट द्वारा नसीराबाद की सैनिक छावनी को लूटना आम जनता में बहुत ही प्रसन्नता का कारण बना। तो जब अंग्रेज इनको लूट रहे हैं, हस्तक्षेप कर रहे हैं इनके राजनीतिक शासन में, तो यहाँ पर कई ऐसे लोग जो हैं आते हैं, डूंग जी, जवाहर जी जैसे, जो कि जनता में यहाँ पर प्रसिद्ध हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो अंग्रेजों की छावनियां होती हैं उनको लूटना प्रारंभ कर देते हैं। तो जनता की भी यही भावना बन जाती है, तो जिससे कि क्रांति का आगाज जो है यहीं से प्रारंभ होना स्टार्ट होता है। राज्यों के आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप। अंग्रेज कंपनी ने राज्यों के साथ खिराज वसूलने की प्रथा द्वारा आर्थिक शोषण की नीति लागू कर दी। इसके अतिरिक्त राज्यों में शांति व्यवस्था के नाम पर धन वसूला गया। 1822 ईस्वी में मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना, 1834 ईस्वी में शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना, 1835 में जोधपुर लीजियन का गठन, 1841 ईस्वी में मेवाड़ भील कोर की स्थापना कर कंपनी द्वारा इन सभी बटालियन के रख रखाव का खर्चा भी संबंधित राज्यों से वसूल किया गया। तो अंग्रेजों ने ये कह दिया कि इस राज्य पर जो है हम पूरी तरह से यहाँ सहायता करेंगे, हर तरीके से आप लोगों को हेल्प मिलेगी, लेकिन यहाँ पर जो सैनिक होंगे तो वो किसके होंगे, अंग्रेजों के यहाँ तैनात होंगे, लेकिन इसका पूरा खर्चा जो है वहाँ का राज्य उठाएगा। ठीक है, सामंतों की मनोदशा। 1818 ईस्वी की जो संधि हुई थी उसके पूर्व तक शासक को मुख्यतः सामंतों पर ही निर्भर रहना पड़ता था। अतः संधि के बाद सामंतों पर उनकी निर्भरता प्राय समाप्त हो गई। तो सामंत जो हैं वो अपनी दुखद स्थिति का उत्तरदायी मुख्यतः अंग्रेजों को ही मानते थे। तो इनको भी जो फायदा मिलता था उसके रास्ते सब बंद हो गए थे।
और ये जो है इनकी निर्भरता जो है वो पूरी तरीके से समाप्त हो गई थी। तो ऐसे में क्या होगा, इनमें रोष बढ़ता गया। आओवा, कोठारिया और सलूम्बर के ठिकाने जो है इसके उदाहरण थे। तो ये जो थे ये कई कारण रहे थे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का। नेक्स्ट देखिए, तात्कालिक कारण क्या रहा था। भारत में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का तात्कालिक कारण एनफील्ड राइफलों में प्रयुक्त कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाना था। तो इस वजह से हिंदू मुसलमान दोनों ही आपस में लड़ जाएँ, उनका धर्म भ्रष्ट हो जाए, जिन्हें प्रयोग में लेने से पहले मुँह से खोलना पड़ता था। तो इस तरीके से अंग्रेजों ने चाल चली थी। तो क्रांति का प्रारंभ अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत मेरठ में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को हुई थी। तो ये एक तात्कालिक कारण था कि जो कारतूस जो थे उसमें गाय और सुअर की चर्बी जो है उससे बनी कारतूस थी जिसे मुँह से खोलना पड़ता था। तो यह जो है सैनिकों को पसंद नहीं आया। इस समय मेवाड़, मारवाड़, जयपुर में क्रमशः major Sowers, Macmorris, Macmason, colonel Eden political agent नियुक्त किए गए। ये सभी राजस्थान के तात्कालीन AGG agent to governor general George Patrick Lawrence के अधीन थे। तो अंग्रेजों ने क्या किया था कि अंग्रेजों ने यहाँ पर जो है अपना सेंटर जो है वो बनाया था और यहाँ पर जो है एजीजी को नियुक्त किया था। तो ये जो एजीजी था जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस, तो इसने भी अपने पीए यानी पॉलिटिकल एजेंट जो है वो सभी राज्यों में छोड़ रखे थे, ठीक है, ताकि पूरी खबर जो है वह भी मिलती रहे और पूरे राजस्थान में ही अंग्रेजों का है, अंग्रेज कंपनियों का जो है अधिकार रहे और अपनी मन मर्जी से ये शासन को चला सकें। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय छह सैनिक छावनियां थीं। तो फर्स्ट देखिए नसीराबाद छावनी, इसका मुख्यालय अजमेर में था। नीमच छावनी इसका ग्वालियर में था। एरिनपुरा पाली में था। देवली जो है इसका टोंक मुख्यालय था। ब्यावर का अजमेर में था और खेरवाड़ा का उदयपुर में था। तो यहाँ ब्यावर और खेरवाड़ा इन दोनों छावनियों ने यहाँ क्रांति में भाग नहीं लिया था। तो एक हम पढ़ते हैं कोटा की क्रांति। तो जो कोटा के लोग थे, वहाँ के जो जन सामान्य थे, उन्होंने ही वहाँ पर विद्रोह किया था। कोटा जो है कोई भी छावनी नहीं थी। तो नसीराबाद में यहाँ पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी। नीमच में मालवा मेवाड़ राजपूताना रेजिमेंट, एरिनपुरा में जोधपुर लीजियन, देवली में कोटा कंटिंजेंट, ब्यावर में मेर रेजिमेंट और खेरवाड़ा में भील रेजिमेंट। ठीक है, तो इन छह छावनियों के नाम जो हैं वो आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे। तो इन्हीं छावनियों में यहाँ का जो एजीजी था जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस, इसने यहाँ अपने पीए जो हैं यहाँ तैनात कर रखे थे। तो चलिए आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही धीरे से धीमी गति से हम लोग ये चीज़ पढ़ने वाले हैं। तो ये चीज़ जो है वो आप ध्यान में रखें। क्वेश्चन आंसर जब हम करेंगे तो और भी सभी बातें जो हैं वो क्लियर हो जाएँगी। ठीक है, यहाँ तो आप बहुत आराम तरीके से इनको पढ़ते चलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के साथ। Thank you.